दोस्तों हमारी शायरियां पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक जरूर किया करें और हमसे जुड़ना चाते हैं तो इंस्टाग्राम फेस्बूक पर जरूर फॉलो करें लिंक डिस्रिप्शन और कमेंट में मिल जाएं जब कोई देखकर भी आपको अंदेखा करें तो समझ जाईए उसकी नजर आप पर ही है रिष्टा वही काम्याब रहता है जो दिल से शुरू हुआ होगा जरूरतों से नहीं याद रखना जब जरूरते बदलती हैं तो लोगों के बात करने का तरीका भी बदल जाता है किसी के साथ बुरा करते वक्त ये मत भूलो कि ये वक्त तुम पर भी जरूर आएगा अगर कोई आपको नीचा दिखाना चाता है तो इसका मतलब है आप उचसे काफी बहतर हैं सबसे बड़ा गुरू ठोकर हैं खाते जाओ सीखते जाओ जिसके पास दिखाने को कुछ नहीं होता वो इंसान अपनी आउकात दिखा देता है घड़ी को देखो मत बलकि वो करो जो घड़ी करती है बस चलते रहां ये महत्व नहीं रखता कि तुम्हारा अतीत कितना कठें था तुम हमेशा दोबारा शुरुआत कर सकते हैं जो वैक्ति सिर्फ बोलता रहता है वो ग्यानी नहीं कहलाता है बलकि जो वैक्ति शांती वही ग्यानी है कोई उसे कभी नहीं हरा सकता जिसकी जंग जमाने से नहीं बलकि खुद से हो ट्रतेक भै एक समय के बाग क्रोध बन जाता है जो अब तक ना हुआ वो अब हो रहा है पहले ठुकरा दिया था जिसे उसी से फिर प्यार हो रहा है एक अधूरा सवाल आज भी जहन में घुमता है जिसे प्रेम नहीं छला है उसे खुद से प्रेम हो पाता है क्या किसी भी मनुष्य की मनुष्यता उसी समय नश्ट हो जाती है जब उसे दूसरे के दुख पर हसी आने लगती है तेरी आदतों में जीने का मज़ा है तेरी चाहतों में ठोने की सदा है ये तेरे इश्क है मेरे नसीब की बात है, तुझसे मिलने का मुझे इंतिजार है, तेरे क्वाबों की मैं तो पलके बिछाओं तेरे इश्क की मैं तो राहि सजाओं, घीना चाहता हूं तेरे साथ हर पलके, इस दिल को तेरे लिए मैं अपना बनाओंगा, तेरे प्यार में खो गया हूँ मैं, अब कहीं खुद को ना पा सकूँगा मैं, तू है मेरी जिन्दगी की वज़ा, बस यही सची महबत है मेरे दिल में तेरे हर एक फाग को सजाना है, तेरी हर मुस्कान को मुस्कुराना है कितनी जल्दी ये मुलाकात गुजर जाती है, प्यास भुश्टी नहीं, बरसात गुजर जाती है अपनी यादों से कह दो जो आया ना करें नींद आती नहीं और रात गुजर जाती है बयां से परे हैं तेरे साथ का सुकून एक पल के साथ हर पल महसूस करू इतनी शिद्दत से जीना है तेरे संग मुझे कि मेरी रूप तेरी रूप से जुदा ना हो सके लोग प्यार तो करना चाते हैं लड़ना तो चाते हैं रूपना मनाना चाते हैं लेकिन किसी को समझना नहीं चाते और रिष्टे इसी वज़ा से बहुत जल्द तूट जाते हैं क्या ख़बर थी हमें कि महबबत हो जाएगी हमें तो बस तेरा मुस्कुराना अच्छा लगा था जो लगते थे पक्के वो वादे सारे तूट गए जो लगते थे सच्चे वो साथ सारे छूट गए जुबानों के पीछे मच चलो कोई तुम्हें ऐसी कहानी नहीं सुनाएगा जिसमें वो खुद गदार हो समझे विना किसी को पसंद ना करो और समझे विना किसी को खोभी मत देना क्योंकि फिक्र दिल में होती है शब्दों में नहीं और गुसा शब्दों में होता है दिल में नहीं अजीब मुकाम पर ठैरा हुआ है काफिला जिन्दगी का सुकून ढूंडने चले थे नींद ही गवां वैठे गिरगिट खत्रा देखकर रंग बदलता है और इनसान मौका देखकर मुझे हजी आती है उन लोगों पर जो बाहर से मेरे साथ होते हैं और अंदर से मेरे खिलाफ कुछ लोग चपल जैसे होते हैं साथ तो देते हैं पर पीछे से कीचड उचालते रहते हैं इस भ्रह्म में ना रहना कि सब रिष्टे खास होते हैं आदे से ज़ादा रिष्टे आस्तीन के साप होते कदर होती है इंसान की जरूरत पढ़ने पर ही क्योंकि बिना जरूरत के तो लोग मुंबत्ती भी नहीं जलाया करते जिन्दगी में सच के साथ हमेशा चलते रहिए तो वक्त आपके साथ अपने आप चलने लगेगा प्रार्थना ऐसे करो जैसे सब कुछ भगवान पर निर्भर है और प्रयास ऐसे करो जैसे सब कुछ आप पर निर्भर है चीजों की कीमत मिलने से पहले होती है इंसानों की कीमत होने के बाद होती है मीलों का सफर एक पल में बरबाद हो गया जब अपनों ने कहा कैसे आना हो अनुभव सच में एक बहतरीन स्कूल है बस कमबक्त फीस बहुत लेता है एक वेक्ति अपने जीवन में असफल इसलिए हो जाता है क्योंकि वो अनुभव से पहले धन प्राप्त करने का प्रयास करता है संसार में कोई भी मनुष्य सर्वगुण संपन्न नहीं होता इसलिए कुछ कमियों को नजर अंदाज कर अपने और अपनों के रिष्टे बनाए रखे अगर किसी को कुछ देना चाहू तो उसे अच्छा वक्त दो क्योंकि आप हर चीज वापिस ले सकते हो लेकिन किसी को दिया हुआ अच्छा वक्त कभी नहीं जिन्दगी ऐसे जियो कि अगर कोई आपके बुराई भी करे तो दूसरा उस पर विश्वास का करे खुद को माचिस की तीली की तरहा मत बनाओ यो थोड़े से घर्षन सुलक जाती है बनाना है खुद को तो शांत सरोवर की तरह बनाओ जिसमें अगर कोई अंगारा भी फेके तो वो भी बुझ जाए जो लोग आपसे जलते हैं उनसे नफरत कभी न करे क्योंकि वही तो वो लोग हैं जो ये समझते हैं कि आप उनसे वहतर हैं ये लाइफ हमेशा एक मौका सरूर देती है सरल शब्दों में जिसे कल कहते हैं अगर जीवन में किसी भी मोर पर मैं बुरा लगूं तो लोगों को बताने से पहले एक बार मुझे जरूर बता देना क्योंकि बदलना मुझे है लोगों को नहीं मनुश्य को हमेशा मौका नहीं ढूंडना चाहिए क्योंकि जो आज है वही सबसे अच्छा मौका है दुनिया में हर इंसान अलग है इसलिए जो जैसा है उसे वैसा ही सुएकार करना सीखे सिर्फ दुनिया के सामने जीतने वाला ही विजेता नहीं होता किन रिष्टों के सामने कब और कहां हारना है ये जानने वाला भी विजेता होता है जो वैक्ति समझदार होता है वो खुद गलतियां नहीं करता है बलकि दूसरों की गलतियों से सब कुछ सीख लेता है